अस्सलाम आलेकुम आज आपके लिए मैं एक न्यू एप्लिकेशन लाए हूँ जो के आपके लिए बहुत ज्यादा हेलफुल होने वाली है यह आपके वाटसप में आपके मेसेंजर में आपके लिए बहुत ज्यादा काम आने वाली एप्लिकेशन है और इस एप्लिकेशन के क से और एप्लिकेशन का नाम लिखने और इसको आपने इंस्टॉल कर देना है इंस्टॉल करने के बाद आपने क्या करना है आपने आना है इस एप्लिकेशन के अंदर इसको ओन करना है इस पर क्लिक करके इसको ओन करना है ओन करने के बाद अब आपने क्या करना है आपके पास क यहां से allow करने allow करने allow पर क्लिक कर देना उसके बाद यह कुछ loading होगी उसके बाद जो लिया इम्रिकेशन बिल्कुल ओन हो जाएगी अप आपने यहां पर क्या करने है यहां से उपड़ ओंपर वाले option all को on करके ओफ कर். और यहां से जो आपको एप सेलेक्ट करना है आपने उस पर आ जाना है अब मैं अभी एक वाटसप पर क्लिक करता हूँ और आपको इसके इलावा अगर प्राइस टैप चेट या फिर मेसिंजर पर भी करना है आप उस पर भी कर सकते अब मैं आपको जहां पर अपना पहला वाटसप दिखा देता हू जो के मेरा जेनियन वाटसप है जिसको मैं यूज करता हूँ यह मेरा वाटसप आ गया और वो मेरा दूसरा वाटसप है अब यहां से मैं कोई भी मेसिज टाइप करता हूँ यहां से मैं कोई भी मेशिज़ टाइप करके अपना इस WhatsApp पर Send कर देता हूँ उसके बाद जिए मैं इसको काट देता हूँ अब यहां उसके बाद इसको डिलीट करके अपने फिर्स्ट वाले WhatsApp में आ जाना है कि इस message को delete किया गया अब इसके इलावा इसका एक और मैं आपको future बताओ जो कि आपके लिए बहुत ही मज़िदार होने वाला है आपको ये सारे apps जो है GB WhatsApp के अंदर भी मिल जाएंगे लेकिन GB WhatsApp में अपना data leak होने का hack होने का खत्रा होता है तो उसके लिए आपके लिए ये application बहुत ज़्यादा best होने वाली है तो अब जो है मैं यहां से अपना उस WhatsApp में आ जाता हूँ जो मैं use नहीं करता जादा तर आप यहां से मैं कोई भी message लिखके send कर देता हूँ send करके अब जो है मैंने इस message को अपने असली WhatsApp से रीट करना है लेकिन इसके पास blue tick नहीं आए इसको पता ना चले इसके लिए simply मुझे इस application के अंदर आना है इस application पर click करते है इस application पर click के बाद इसको on करना है और यहां से अपना जिस username ने आपको जो है WhatsApp का message किया आपने उसके इसमें चले जा रहा है और यहां से आपने यह message देख लिए यह हाय का message लिखा हुआ है अब जो है मैं वहां से जाके अपना WhatsApp में देखा देता हूँ दूसरे WhatsApp में कि इसने message read किया है या नहीं आप यह देख सकते हैं मेरे पास blue tick नहीं आये वह सो यह आपके लिए application बहुत ज़्यादा helpful होने वाली है इसको अभी install करें और इस application से भरपूर फायदा उठाए वीडियो पसंद आईए तो चैनल को like और subscribe कर दीजिएगा